तो देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे इतिहास के एनसीईआरटी नोट्स कर रहे थे और हमने यहाँ पर आपको प्राग ऐतिहासिक काल बताया था, जिसमें हमने मध्य पाषाण काल, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल की यहाँ पे बात हमने कर ली थी एनसीईआरटी के हिसाब से। तो देखिए दोस्तों, हम ज़्यादा यहाँ पे डीपली भी नहीं जाएंगे, हम एनसीईआरटी के बेस पर यहाँ पर हम अपने तैयारी करेंगे और नोट्स बनाएंगे। तो आज हमने यहाँ पर पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल के जो हमने नोट्स यहाँ पे कंप्लीट कर लिए थे। अब इसके बाद हम यहाँ पर प्रैक्टिस सेट करेंगे, क्योंकि जो भी यहाँ पे टॉपिक कंप्लीट होगा उसके हर टॉपिक के बाद हम यहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी करते रहेंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि हम कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और अगर उस नोट्स में कुछ छूट भी जाता है तो यहाँ पर आपके प्रैक्टिस सेट से वो कवर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, रॉबर्ट ब्रूस फुट थे एक, तो ये क्या थे यहाँ पर? तो रॉबर्ट ब्रूस फुट जो थे, देखिए दोस्तों, और इन क्वेश्चन को अगर हो सके तो आप ज़रूर अपने कॉपी में उसी में जहाँ पे आप नोट्स बना रहे हैं वहीं पर नोट भी कर लें, क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये। तो रॉबर्ट ब्रूस फुट थे एक, तो ये क्या थे? तो ये एक भूगर्भ वैज्ञानिक भी थे और पुरातत्वविद भी थे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो दिया गया है, ए और डी, वो यहाँ पे दोनों सही दिया गया है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर, पाषाण कांस्य लोह युग का त्रियुगीन विभाजन किसने किया था? तो ये किसने किया था? देखिए दोस्तों, कुछ ये नए क्वेश्चन है, इसलिए हम प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं, तो इनको जरूर आप नोट करें। तो कांस्य, पाषाण कांस्य लोह युगीन का जो त्रियुगीन विभाजन जो किया था वो थॉमसन ने किया था। और देखिए दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन है इस सब के सब एग्जाम में पूछे गए हैं। कोई यूपी लोअर में पूछा गया है, कोई यूपी पीसीएस में पूछा गया है, कोई उत्तराखंड टेट में पूछा गया है, सब हमने यहाँ पर लेकर आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का आरंभ हुआ था। तो देखिए दोस्तों, हमने आपको मध्य पाषाण काल में ही बताया था कि मध्य पाषाण काल में आते आते, क्योंकि पूरा पाषाण काल में मनुष्य जो था वो केवल यहाँ पर एकदम जंगली जानवरों के से ही अपना भोजन करता था, लेकिन धीरे धीरे मध्य पाषाण काल में आते आते मनुष्य ने पशुपालन को यहाँ पर शुरू करा था। और जैसे कि हमने आपको बताया था वहाँ पर कि मनुष्य ने अपने आसपास चारे फेंकना शुरू किया, जिससे जो जानवर थे वो आकर्षित हुए। और सबसे पहले आपको बताया था हमने कि जो कुत्ता था उसको पहला पालतू पशु बनाया गया था। तो पशुपालन का जो आरंभ हुआ था वो किसमें हुआ था? तो वो मध्य पाषाण काल में हुआ था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पर सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पशुपालन के प्रमाण कहाँ से मिले वह स्थल है। तो देखिए दोस्तों, जहाँ पे पशुपालन मिला था वो जगह कौन सा था, यहाँ पे जहाँ से मिले थे वो स्थल कौन सा था, तो वो देखिए दोस्तों कौन कौन सा था। तो वो अगर हम बात करें तो एक आदमगढ़ था और एक बागोर, यहाँ से जो है वो पशुपालन के प्रमाण मिले हैं। तो यहाँ पे बी और सी जो ऑप्शन दिया गया है वो यहाँ पर सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डियों के उपकरण प्राप्त हुए? तो हड्डियों के उपकरण कहाँ से प्राप्त हुए? हमने एनसीईआरटी में भी किया था क्लास सिक्स में, अगर आपने देखा होगा वहाँ पर हमने बताया था अनाज कहाँ से प्राप्त हुई, हड्डी कहाँ से प्राप्त हुई। तो महदहा जो है उस जगह से हड्डियाँ के उपकरण प्राप्त हुए हैं।
तो देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा गया है यूपी पीसीएस में, मेन से पूछा गया है 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने की साक्ष्य मिले? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछा गया है। देखिए दोस्तों ये उत्तराखंड पीसीएस प्री में 2010 में पूछा गया है, इसके अलावा यूपी लोअर में 2008 में पूछा गया है। तो ये कहाँ से मिला है? तो ये बुर्ज होम जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है, वहाँ पर से ये साक्ष्य मिले हुए हैं। तो यहाँ पर मानव के साथ कुत्ते को भी दफनाया गया था। और यहीं पर हमने बताया था कि इंसान जो था वो गर्त में रहता था, गर्त यानी गड्ढों को खोद कर रहता था, जिससे कि उसके में सीढ़ियाँ बनाई गई थी और गड्ढे के नीचे जाने के लिए। और इससे ये फ़ायदा होता कि जो गर्मी में ज़्यादा गर्मी नहीं लगती थी क्योंकि वो गड्ढे के अंदर रहते थे, तो वो भी यही जगह थी जम्मू कश्मीर में। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे भारत के किस शैलाश्रय में सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो सबसे ज़्यादा शैलाश्रय का मतलब होता है कि गुफाओं के अंदर चित्र। तो गुफाओं के अंदर जो चित्र हुए हैं सबसे ज़्यादा जो कहाँ से प्राप्त हुए हैं तो वो है भीम बेटिका से। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पे भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीन साक्ष्य प्राप्त हुए। तो भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के जो प्राचीन साक्ष्य जो प्राप्त हुए हैं वो कहाँ से हुए हैं? तो ये लुहार देव से हुए हैं। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो भारत में मानव का जो सबसे पहले जो साक्ष्य मिलता है वो कहाँ से मिलता है? तो वो नर्मदा घाटी से मिलता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो दिया गया है वो सही दिया गया है। तो देखिए कुछ हम यहाँ पे बिल्कुल नए नए क्वेश्चन लेकर आए हैं इसीलिए प्रैक्टिस सेट में कि ताकि आपको यहाँ पर इनको नोट करें और इनको जरूर नोट्स में आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से किसको चाकलोथिक युग भी कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? तो ताम्रपाषाण काल को चाकलोथिक युग भी कहा जाता है। नेक्स्ट है पे नवदा तोली का उत्खनन किसने किया था? तो नवदा तोली का उत्खनन जो किया था वो एच डी सांकलिया ने किया था। तो किसने किया था? एच डी सांकलिया ने किया था। देखिए दोस्तों कुछ क्वेश्चन जो है अभी एनसीईआरटी के हम नोट्स करेंगे तो ये सब क्वेश्चन वहाँ पर अभी आएँगे। तो ये कुछ क्वेश्चन नए क्वेश्चन है, लेकिन अभी हम यहाँ पे जो नेक्स्ट चैप्टर करेंगे तो वहाँ पर आपको ये मिलेंगे। नेक्स्ट है पे नवदा तोली किस राज्य में स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही जगह है। नेक्स्ट है पे बृहत्वा पाषाण स्मारकों की पहचान की गई, तो कहाँ पे की गई थी? तो ये मृतक को दफनाने में की गई थी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही दिया गया है। तो इनको ये जितने भी हैं दोस्तों, अभी हमने यहाँ पर कुछ क्वेश्चन जो आ रहे हैं ये भी हम एनसीईआरटी क्लास से इसकी जो हम चैप्टर कर रहे हैं उसमें आगे ये सब के सब क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि ये सब वहाँ पे बताए गए हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे हड्डियों से निर्मित आभूषण भारत के मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। तो ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये महदहा से प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पर सही दिया गया है। नेक्स्ट है पर राख का टीला निम्नलिखित में से किस नवपाषाण स्थल से संबंधित है? तो ये किस जगह से है राख का टीला? तो यह है संगन कल्लू से। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो दिया गया था यूपी पीसीएस में, ये यहाँ पर उन्नीस सौ सतानवे में इसका जौ दिया था, लेकिन आपको बता दें कि इसका जो राइट आंसर अगर हम एनसीईआरटी के हिसाब से देखते हैं क्लास सिक्स में जो दिया गया है, वो हमने आपको पहले भी बताया था कि बार बार जो है इस क्वेश्चन को लेकर के यहाँ पे अपवाद रहता है, क्योंकि अलग अलग जो आयोग हैं वो कभी इसका आंसर जौ देते हैं और कभी गेहूँ। लेकिन आपको बता दें कि जो एनसीईआरटी की बुक है क्लास सिक्स में, उसमें पहले गेहूँ को दिया गया फिर जौ को, तो आप बिल्कुल इसका आंसर गेहूँ ही लगाएँ। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही है, क्योंकि हमारे पास एनसीईआरटी का प्रूफ है यहाँ पर, तो इसका ए आंसर यहाँ पर सही होगा। सर्वप्रथम जो प्रयुक्त किया था वो गेहूँ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, भारतीय पुरातत्व विभाग किस मंत्रालय के अधीन आता है? तो भारतीय पुरातत्व विभाग जो है वो संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है पे गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो देखिए हमने आपको बताया था गर्त मतलब होता है गड्ढे के नीचे घर बनाकर रहना, तो ये कहाँ से प्राप्त हुए? तो ये बुर्जहोम जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है वहाँ से प्राप्त हुए हैं। ये सभी के सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट है पे ताम्र पाषाण काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घरों के फर्श में किस तरह दफनाते थे? तो किस तरह दफनाते थे? तो ये उत्तर से दक्षिण की ओर दफनाते थे। तो यहाँ पर ये ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे गैरिक मृदभांड पात्र का नामकरण हुआ था, तो ये किससे हुआ था? तो ये हस्तिनापुर में हुआ था। तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट है भारत में किस शिलाश्रय में सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो सबसे ज़्यादा जो चित्र है शिलाश्रय जो प्राप्त हुए हैं, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो ये भीमबेटका से हुए हैं। शिलाश्रय मतलब वही गुफाओं के अंदर जो चित्र होते हैं, तो भीमबेटका से हुए हैं। और नेक्स्ट है भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित हैं। नेक्स्ट है भीमबेटका की गुफाओं किसके लिए प्रसिद्ध है? तो गुफाओं के शैल चित्र, यानी गुफाओं में जो चित्र बने हैं उनके लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है पे चापर चॉपिंग और पेबल संस्कृति के उपकरण कहाँ से प्राप्त हुए? ये हमने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही, जब हमने यहाँ पर आपको पूरा पाषाण काल बताया था, तो वहाँ पे हमने बताया था कि इसके जो चापर चॉपिंग जो थे वो पत्थर थे और इन्हीं पत्थरों को नुकीला कर दिया जाता था, तो इनको क्या क्या, क्या कहते थे? तो ये जिसको चापर चॉपिंग कहा जाता था। और ये कहाँ से प्राप्त हुए थे? सोहन नदी, सोहन नदी घाटी जो कि सिंधु की सहायक नदी है, और इसका जो आधा हिस्सा है ये आप, आप जो है पाकिस्तान में पड़ता है, तो वहाँ से ये प्राप्त हुए थे। नेक्स्ट है पे जारवे संस्कृति किस युग से संबंधित है? तो जारवे जो संस्कृति है वो ताम्रपाषाण काल से संबंधित है, उत्तराखंड टेट में पूछा गया दो हज़ार सत्रह में। नेक्स्ट है यहाँ पे प्राचीनतम स्थायी जीवन बस्ती के साक्ष्य किस स्थान से मिले हैं? तो बस्ती के जो साक्ष्य मिले हैं ये संगम कल्लू से मिले हैं। और नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नवपाषाण का युग की नहीं है? तो नहीं पूछा गया नवपाषाण युग की। मृदभांड का निर्माण का विकास, सूक्ष्म उपकरणों का प्रयोग, हड्डियों के आभूषण। तो क्या क्या चीज़ नहीं मिले? तो सूक्ष्म उपकरणों का प्रयोग और हड्डियों के आभूषण, ये जो है यहाँ पर इसके नहीं है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो सूक्ष्म उपकरण थे वो मध्य पाषाण काल में मिलने शुरू हो गए थे और उससे बनाने लग गए थे। तो इस प्रकार से दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे और हम जितने भी यहाँ पे टॉपिक करते जाएंगे साथ हम प्रैक्टिस सेट भी करते जाएंगे, क्योंकि प्रैक्टिस सेट में हम उन नए क्वेश्चन को लेकर आएंगे जो हम यहाँ पर और नोट्स में नहीं कर पाते हैं या छूट जाते हैं, तो उनको हम इसमें लेकर आएंगे ताकि आप इनको भी नोट्स कर सकें।